Dhabewalidal बनाने के लिए सबसे पहले 2 घंटे तक हमें दाल को भिगो के रखना है। बढ़िया लाल टमाटर काट के उसमें हमें मिला देना है। नमक, हल्दी, हींग, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, मीट मसाला, हरी मिर्च, सब एक साथ डाल करके कुकर के ढक्कन को बंद करके कुकर को गैस में धीमी आंच में चढ़ा देना है। जब भी दाल खाने का दिल करता है तो मन में यही ख्याल आता है कि काश dhabewalidal घर पे कैसे बनाई जाए। इसे ट्राई करिए घर पे, बेशक आपको स्वाद काफ़ी अच्छा मिलेगा। जब तक दाल पकेगी तब तक हम उसके छौंकने की तैयारी कर लेते हैं। ये देखिए दाल पक चुकी है। अब इसका ढक्कन खोल के देखते हैं। वाह, पूरे मसाले साइड में जमे हुए हैं। इसको हमें करछी की मदद से निकाल के सब मिक्स करना है अच्छे से। टमाटर को मैश कर देना है और दाल को घोट लेना है। कंसिस्टेंसी मेंटेन रखिए, पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए वरना दाल के टेस्ट में फ़र्क आता है। मिलाते रहिए, हिलाते रहिए। टमाटर पूरी तरह से घुल जाना चाहिए। कंसिस्टेंसी देखिए। तेज़ आंच में हम चढ़ाएंगे बर्तन और धुआं उठने तक उसे चढ़ाए रहेंगे। जब तक ये गर्म हो रहा है मैं आपको बता दूं हम इसमें क्या क्या डालने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने लिया है जीरा, लाल मिर्च, 3 चम्मच घी, लहसुन, बारीक कटे प्याज। घी गर्म हो चुका है और आग पकड़ने की कोशिश कर रहा है। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च। ये तड़का बड़ी सावधानी से बनाइएगा क्योंकि इसमें मसालों के जल जाने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। ये देखिए लाजवाब फ्लेम। <laughs> ऐसा हमने होटल में देखा है, बट हाँ घर में भी हो सकता है, बट सावधानी से संभल के किसी बड़े के साथ ही करिएगा इसको। बच्चे तो बिल्कुल ट्राई नहीं करें अकेले। इसमें जीरा, लहसुन, प्याज हमें डालना है और प्याज को कैरमलाइज होने तक, लाल कलर की होने तक इसको फ्राई करना है। और फ्राई को दाल में पूरा स्प्रेड कर देना है ताकि अरोमा और फ्लेवर पूरी तरह से दाल में घुल जाए। छौंका डालने के बाद इसे 15 मिनट तक ढक्कन लगा के बंद रखना है। फ्लेवर और अरोमा अच्छी तरह से दाल में घुल जाना चाहिए। सबसे बेहतर चीज़ मुझे इसकी ये तड़का लगता है, शानदार तड़का। दाल रेडी होने के बाद इसे रोटी या चावल के साथ खाएं, अपने फ्रेंड्स अपने गेस्ट्स को खिलाएं। दाल अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। एंजॉय करिए, आते रहेंगे ऐसी नई नई रेसिपीज़ लेकर के। फिर मिलेंगे जल्द।